आज मैं आपको जिस चैनल का आइडिया देने वाला हूं, इस चैनल को आज ही बना लो, अभी बना लो इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि यहां पे आपको मिलियंस में व्यूज मिलते हैं, दूसरों का भी वीडियो यूज कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। पहले आप यहां पे व्यूज देखो, व्यूज कितने मिल रहे हैं। देखो भाई छियासठ मिलियन व्यूज और 30 दिनों के अंदर यहां पे साठ, एक लाख साठ हजार सब्सक्राइबर, सिर्फ चार वीडियो अपलोड करके। अब इसका अर्निंग दिखाता हूं, उसके बाद दिखाऊंगा कितने मिलियंस में व्यूज मिलते हैं इस चैनल पर। अब आप इस चैनल का अर्निंग देखो, आप हैरान होने वाले हो। ये देखो 14,800 डॉलर से लेकर 2,36,000 डॉलर तक, लेकिन हम इसको रियल नहीं मानते, ये एक एस्टिमेटेड अर्निंग होता है। एस्टिमेटेड हम कम से कम लगाते हैं एक हजार डॉलर, कम से कम अर्निंग लगाते हैं एक हजार डॉलर। तो अगर आपकी एक हजार डॉलर अर्निंग होती है, अगर हम उसको इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें, अस्सी हजार रुपये से ज्यादा होता है, अस्सी हजार। आपको बस रिएक्शन देना है, ज्यादा काम करने की जरूरत नहीं है। एडिटिंग कैसे करना है, वीडियो को शूट कैसे करना है, एक वीडियो में आपको रेडी करके दिखाऊंगा इसी वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करके जाना, क्योंकि यहां पे आपको वैल्यूएबल कंटेंट मिलता रहता है। सब्सक्राइब कर दो अभी के अभी। अब आप चैनल पर व्यूज देखो कितने मिलते हैं। भाई मैं पॉपुलर वीडियो पर क्लिक करता हूं और यहां पे व्यूज चेक करो भाई, आप हैरान होने वाले हो। 159 मिलियन व्यूज, 112 मिलियन व्यूज, 29 मिलियन, 25 मिलियन, 21 मिलियन, 29 मिलियन। आपकी अगर एज कम भी है तब भी आप इसको शुरू कर सकते हो। इस चैनल को कोई भी शुरू कर सकता है। टाइम पास करते करते भी आप यहाँ पे वीडियोस बना सकते हो और एक वीडियो से आपका कमाई होना शुरू हो जाएगा। एक वीडियो आपका चलते ही आपका चैनल मोनेटाइज, 100% आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। चलिए आपको ट्रिक बताता हूं कि आपको किस तरीके से यहाँ पे वीडियो बनाने हैं। देखो व्यूज देखो यहाँ पे कितने मिलते हैं, आपको काम क्या करना है, एडिटिंग कैसे करनी है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। कौन कौन से एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी वो भी पता चल जाएगा। तो अभी आप इस चैनल पर देखो कूल गेमर्स, इस तरह के और भी बहुत सारे चैनल्स हैं। तो इस पे दो मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। तो यहाँ पे वीडियो को मैं प्ले करता हूं। अब ये बंदा वीडियो में क्या कर रहा है, अरे ये तो उसने लिपस्टिक खा ली, और अरे भाई ये क्या है। बस इस तरीके से बंदा रिएक्शन दे रहा है। एक तो ये हुआ इस बंदे का कंटेंट कि ये केक है या रियल है, इस तरीके से बता दिया। अब नीचे वाला देखो, अरे भाई ये ऑनियन है, बस इसको कट किया, अरे ये तो केक है। इस तरीके से आपको रिएक्शन देना है। अब रिएक्शन भी नहीं दे सकते। अब नीचे की तरफ देखो, आपको लेटेस्ट वीडियो पे जाता हूं और आप ये वीडियो देखो, ये है भाई ऊपर से एक गोला सा गिर रहा है, देखते हैं भाई कौन से गोले से टूटेगी। ध्यान से सुनो, ये बंदा इतना बोलता है, बस ध्यान से।
फोड़ने की कोशिश कर। और भाई तीसरे वाले बॉल से तो ये फट गया। इसको कुछ भी नहीं हुआ इस बार। इस बार बड़ा वाला है थोड़ा और इससे।
पता है क्या होता है, लोग इस बंदे को देखें या ना देखें, जो नीचे बंदा रिएक्शन दे रहा है ये बोल रहा है, इसको देखें या ना देखें, लेकिन जो ऊपर देख रहे हैं ना, ऊपर जो वीडियो चल रहा है इसमें स्ट्राइक नहीं आएगा, आप भी यूज कर सकते हो। तो कैसे यूज करना है वो भी बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को कहां से डाउनलोड कर सकते हो वो भी बता दूंगा। तो लोग ऊपर वाली वीडियो को देखते हैं, आपकी शक्ल देखे या ना देखे, ऊपर वाली वीडियो को देखते हैं। इससे आपका चैनल बहुत जल्दी ग्रो होता है, बहुत जल्दी आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं। ये भाई ये गिरा दिया, ए, ये भाई टूट गया भाई, ए भाई बच गया भाई। इस तरीके से आपको रिएक्शन देना है। नीचे देखो और नीचे देखो, तो यहाँ पे इस तरीके से बस आपको रिएक्शन देना है। कुछ सेटिस्फाइंग चीजें होती हैं, आप उनकी वीडियोस को डाउनलोड करके यहाँ पे रिएक्शन दे सकते हो। तो चलिए अब शुरू करते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है वीएन एप्लीकेशन। इससे आप अपनी एडिटिंग कर सकते हो। वीडियो को अपलोड कैसे करना है वो वीडियो के लास्ट में आपको पता चल जाएगा। तो आपको एडिटिंग कैसे करनी है एंड वीडियो को कहां से लेना है सबसे पहले वो बता देता हूं। आपको YouTube पर जाना है। मैं आपको चार चैनल के बारे में बता रहा हूं, इनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। सबसे पहला चैनल है, आप यहां पे देख सकते हो, इस चैनल का नाम है, पढ़ लो भाई जो भी है। उसके बाद एक और चैनल है, ये देखो, इस पे भी आपको वीडियोस मिल जाएंगे। अब एक और चैनल है, यहाँ पे आपको दुनिया भर के वीडियोस मिल जाएंगे। ये देखो कितने वीडियोस हैं, यहीं से आपको वीडियोस लेना है, कैसे लेना है वो भी बताऊंगा, कौन सा वीडियो आपको लेना चाहिए वो भी बता दूंगा। तो अभी मैं इस वाले चैनल पर आ चुका हूं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान से देखो कितने घंटे घंटे के वीडियोस हैं, एक एक घंटे के, तीन तीन घंटे के, आठ आठ घंटे के, तीन घंटे के, इस तरीके से आपको वीडियोस मिल जाएंगे। अनलिमिटेड कंटेंट आपके पास होगा, जितने वीडियोस आप एक दिन में बनाना चाहते हो उतने वीडियोस बना सकते हो। यहाँ पे मैं पॉपुलर पर क्लिक करता हूं, ये देखो यहाँ पे कितने वीडियोस हैं। तो मैं इनमें से कोई एक वीडियो को डाउनलोड कर लेता हूं अभी। तो मैंने इसके चैनल से एक शॉर्ट वीडियो डाउनलोड कर लिया। तो यहाँ पे ये चाकू से, अरे ये तो रियल निकला। अरे अभी चलो गाइस इसको देखते हैं, ये क्या है, ये तो केक है, केक है, केक है। हम इसको इस तरीके से रिएक्शन देंगे एंड ऑडियंस भाई इतना ज्यादा देखती है, मैं आपको क्या बताऊं। अरे ये तो रियल निकल गया, बस आपको इस तरीके से बोलना है। चलिए इसकी एडिटिंग कैसे करनी है वो बताता हूं। आपको सबसे पहले वीएन एप्लीकेशन में जाना है, या आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है। तो आप जैसे वीएन एप्लीकेशन ओपन करोगे तो उसके बाद आपको नीचे एक प्लस का आइकन नजर आएगा। तो जैसे आप यहाँ पे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करोगे उसके बाद आपको प्लस पर क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करोगे एक नया प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको उस वीडियो को सिलेक्ट करना है जो वीडियो आपने डाउनलोड किया। तो यहां से मैं क्लिक करता हूं, जैसे मैंने क्लिक किया उसके बाद मैं ऐड कर लेता हूं। तो यहाँ पे देखो वीडियो ऐड हो चुका है। तो भाई अभी मैं इसको थोड़ा सा आगे चलता हूँ, जहां तक इस लड़की का फेस है वो मैंने काट दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके या तो इधर से खींच के इसको इधर की तरफ कर दो इस तरीके से, वरना फिर नीचे एक स्प्लिट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करो। स्प्लिट पर क्लिक करने के बाद अब इधर वाला जो पार्ट है यहाँ पे डिलीट पर क्लिक करो और ये डिलीट कर दो। अब देखो ध्यान से देख रहे हो, ये यहाँ पे ऐड हो चुका है। एंड वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका जान लेना, वरना आपको स्ट्राइक भी पड़ सकता है। तो इतना करने के बाद आपको लास्ट में एक वीएन का ऐसे आ जाता है फालतू में, इसको भी डिलीट कर देना है। अब आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ ओरिजिनल पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखो ओरिजिनल लिखा हुआ है, तो जैसे ही आप ओरिजिनल पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको नाइन रेशो सिक्सटीन सिलेक्ट करना है। तो ये सिलेक्ट करने के बाद आपको ओके कर देना है। अब आपको यहाँ पे इस वीडियो को, ये जो आप वीडियो देख रहे हो, इसको ऊपर की तरफ करना है। तो सबसे पहले हम इसको क्रॉप करेंगे। तो नीचे की तरफ आपको एक क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, ये रहा क्रॉप। तो जैसे आप क्रॉप पर क्लिक करोगे तो इस वीडियो को इतना क्रॉप कर लो, बट ये अभी नहीं होगा, यहाँ पे आपको फ्री पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे फ्री पर क्लिक कर दोगे अब आप इसको क्रॉप कर सकते हो। तो चलिए मैं इसको यहाँ से वीडियो को क्रॉप कर लेता हूँ इतनी, यहाँ तक मैंने इसको ले लिया, या फिर इसको मैं वन रेशो वन पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको इतना क्रॉप कर लेता हूँ।
तो इतना क्रॉप करने के बाद ये देखो अभी यहाँ पे ज्यादा शो हो रहा है, तो आप इस वीडियो पर क्लिक करना, ऊपर की तरफ इसको इस तरीके दोनों फिंगर से टच करके इसको छोटा कर लेना। तो जब आप इसको छोटा कर लोगे, अभी बिल्कुल परफेक्ट इसको मैच कर देता हूं, ऊपर लेके चला जाता हूं। ये देखो बिल्कुल परफेक्ट मैच हो चुका है, ये पिंक पिंक सी लाइन आ जाएगी। तो यहाँ पे ये मैच हो चुका है। तो अब इसको मैं प्ले करता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखो पहले। अभी ये वीडियो तो ऊपर की तरफ चला गया और यहाँ पे ये प्ले हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपको देखना है। अब वीडियो को मैं देख लेता हूँ वीडियो किस तरीके से ऐड हुआ। तो अब आपको क्या करना है, अपना रिएक्शन वाला वीडियो नीचे लगाना है। तो अपना रिएक्शन वाला वीडियो लगाने के लिए आपको वीडियो को शूट करना पड़ेगा। आपके घर में भाई बहन मम्मी पापा कोई तो मोबाइल होगा, आप वीडियो उस वाले मोबाइल में देख लेना, या फिर कोई कंप्यूटर वगैरह होगा उसमें देख लेना, कैसे भी देख लेना, या फिर आप खुद से भी रिएक्शन दे सकते हो अंदाज के हिसाब से। अब आपको Camera ओपन करना है। तो Camera ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से, ये देखो मैंने Camera ओपन किया और मैं जाता हूँ वीडियो मोड पे। तो आपको क्या करना है, एक दूसरा फोन ले लेना, उसमें वीडियो देख लेना। अभी तो मैं आपको अंदाज सही करके दिखा देता हूँ। ये देखो, ओ तो अभी मैं रिएक्शन दे रहा हूँ आपके सामने, ठीक है, थोड़ा ऑकवर्ड होगा। ओ भाई ये केक है, केक है, नो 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 गाइस ये तो रियल निकला, शिट। बस आपको इस तरीके से कैमरे की तरफ नहीं देखना है, आपको स्क्रीन की तरफ देखना है, समझ गए ना, स्क्रीन की तरफ आपको देखना। ओ ये तो रियल निकला। बस इस तरीके से आपको वीडियो शूट करना है। तो चलिए मैं एक वीडियो शूट कर लेता हूं, स्टार्ट पर मैं क्लिक करता हूं। ओ केक है, केक केक, ओ ये तो रियल निकला। तो कुछ इस तरीके से आपको भी वीडियो शूट करना है, आप देखकर करना। मैं अभी एग्जांपल के साथ आपको करके दिखा रहा हूं, एग्जांपल के लिए। ओ इस तरीके से आपको रिएक्शन देना है गाइस। तो मेरा वीडियो शूट हो गया भाई, देख रहे हो कितना आसान काम है, वीडियो शूट मैंने कर लिया। अब मैं जाता हूं यहां से वीएन एप्लीकेशन में। वीएन में आने के बाद आपको यहां पे एक इस पर क्लिक करना है, प्लस वाले आइकन पर। इस पर जैसे क्लिक करोगे वीडियो पर आपको क्लिक करना है, फोटो वीडियो पे। अब आपको इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जो आपने शूट किया। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया। तो ये वीडियो देखो भी बेकार सा लग रहा है। तो आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आपको एक क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, दिख गया क्रॉप। तो जैसे आप क्रॉप पर क्लिक करोगे तो इसको भी आपको वन रेशो वन कर लेना है, टेंशन फ्री। तो ये देखो आप अच्छे से एंगल सिलेक्ट कर लेना, सेट कर लेना। मैं तो नॉर्मली आपको करके दिखा रहा हूं, ठीक है। इसको मैं सीधा कर लेता हूं। अब इसको थोड़ा सा साइड में लेके इस तरीके से कोने से खींच के बड़ा कर देना है। तो भाई ये आ चुका है हमारा बिल्कुल फिट स्क्रीन में। जब ये पिंक पिंक लाइन आ जाती है ना, देखो बिल्कुल फिट आ चुका है। अब इसको नीचे से भी फिट कर देते हैं, बिल्कुल फिट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, वीडियो को प्ले करता हूं, मेरी आवाज भी आ रही है, मैंने अभी बंद की हुई है। ओ ये तो केक निकला, समझ रहे हो ना। इस तरीके से आपको रिएक्शन देना है, बस ये काम है भाई आपका, ये काम है। और इस तरीके का चैनल बनाकर आप मिलियंस में व्यूज ले सकते हो।
देख रहे हो वीडियो प्ले हो रहा है साइड में, <laughs> ये इतना आसान काम है। अब आपको क्या करना है, उस बंदे को क्रेडिट भी देना है जिसका आप वीडियो यूज कर रहे हो। उसको क्रेडिट नहीं दोगे तो यार उसको भी अच्छा नहीं लगेगा। आप किसी की वीडियो की वजह से अपने चैनल पर मिलियंस में व्यूज लेकर आ रहे हो तो क्रेडिट देने में क्या जा रहा है, कुछ भी नहीं। क्रेडिट कैसे देते हैं अब वो जानिए। आपको सबसे पहले उसके चैनल पर जाना है जिसका भी आपने वीडियो यूज किया। तो मैंने इसका वीडियो यूज किया, इसके चैनल का नाम है सेटिस्वीड। तो मैं क्या करूंगा, यहां पे आऊंगा और आपको यहां पे एक टेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है। तो जैसे आप यहां पे क्लिक करोगे उसके बाद टेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो यहां पे आपको लिखना है, कुछ भी ले लेना, ऐड हेडिंग लिख देना। आपको यहां पे लिखना है S O U R C E, source आपको लिखना है। सोर्स लिखने के बाद माइनस का लगा देना, उसके बाद सेटिस और उसके बाद लगा देना वीड। तो जो भी चैनल का नाम है वो लगा देना। तो यहाँ पे मैं इसको छोटा सा करके, बिल्कुल छोटा सा करके आप कहीं पे भी लगा सकते हो, चाहे नीचे लगा दो चाहे ऊपर लगा दो। अब इससे क्या होगा कि उसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आप जिसका वीडियो यूज कर रहे हो। तो इसको इस तरीके से कोना सा पकड़ के इसका आगे तक खींच देना जहां तक आपका वीडियो है। तो अभी मैंने आपके सामने सामने एक वीडियो रेडी करके दिखा दिया। तो वीडियो तो कोई भी रेडी कर लेगा, इतना आसान है यार ये वीडियो बनाना। अब इसको एक्सपोर्ट करना है। ऊपर की तरफ जैसे आप कोने पर क्लिक करोगे तो इसको यहां से टेन एट्टी पी रहने देना और उसके बाद इसको अगर तीस पर होगा तो इसको साठ पे कर देना। तीसरी वाली लाइन को आप तीस से कम मत रखना, तीस से ऊपर ही रखना। तो मैं इकतीस बत्तीस रख लेता हूं। उसके बाद आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे मेरा वीडियो सेव हो गया। देख रहे हो कितनी आसानी से मैंने वीडियो को रेडी कर लिया। और जब हम अच्छे तरीके से रिएक्शन देंगे उतना ही हमारा वीडियो चलेगा। अब आपको एक ट्रिक बताता हूं। आपको मैंने जितने भी चैनल्स बताए इस तरह के आपको बहुत सारे चैनल्स मिल जाएंगे। तो आप इन चैनल्स का नाम देख लो। मैंने अभी ये चार चैनल सब्सक्राइब किए हुए हैं। तो मैं किसी एक चैनल पर जाता हूं, तो आप यहाँ पे शॉर्ट्स में जाना और पॉपुलर वीडियो पे जाना, तो आपको यहाँ पे व्यूज देखने के लिए मिलेंगे। ये देखो भाई एक सौ इकतालीस मिलियन, एक सौ पच्चीस मिलियन, देख रहे हो कितने व्यूज हैं, देख रहे हो कितने ज्यादा व्यूज हैं। तो ये वीडियो मैंने ये वाला लिया था, देखो ये वाला वीडियो लिया था मैंने, नहीं नहीं ये नहीं था, दूसरा था। तो मतलब इसके चैनल से ही मैंने वीडियो लिया था। तो आप यहां से जो चाहो वो वाला वीडियो ले लो और उसको क्रॉप करके जैसे मैंने आपको बताया वैसे सेट कर लो। इन पे आपको दुनिया भर के वीडियोस मिल जाएंगे। एक एक दिन में आप तीस दिन का कंटेंट रेडी करके रख लो भाई, एक महीने का कंटेंट रेडी कर लो, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको यूट्यूब पर आना है। यूट्यूब पर आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे क्रिएट अ शॉर्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, अब आपको साइड में क्लिक करके अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेना जो आपने एडिट किया। तो मैंने ये एडिट किया हुआ है। तो उसके बाद आपको डन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज आती है वो ये आती है, देखना आगे। तो अब आपको यहाँ पे एक टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिखता हूं मैं वेट फॉर एंड, क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी वीडियो में रोकने के लिए लोगों को रखते हैं। चलिए यहाँ पर रोने वाला इमोजी लगा देता हूँ, कोई भी एक इमोजी लगा देना, अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर लेना। चलो भाई यहाँ पे सेट लग रहा है, यहाँ पे लिख देता हूँ। तो उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपको लिखना नहीं है, मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, कुछ भी लिख सकते हो जो आपको बेहतर लगे।
ऊपर की तरफ पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक कर रहे हैं, ये होता है आपकी वीडियो को वायरल कराने में इसका हाथ होता है। अब आपको यहां से कवर ऐसा सिलेक्ट करना है जो आपको बेस्ट लगे। देखो नीचे मेरा रिएक्शन खतरनाक आ रहा है, तो मैं इसको वहीं से तो करूंगा ताकि लोगों को लगे हाँ भाई कुछ है। तो इस तरीके से मैंने कवर यहां से सिलेक्ट कर लिया, डन पर मैं क्लिक करता हूं। तो अब आपको यहाँ पे टाइटल देना है और यहाँ पे जो भी आप टाइटल लिखना चाहो अपनी मर्जी से कुछ भी लिख दो। आप टाइटल मत भी लिखो, यहाँ पे बस हैशटैग शॉर्ट्स लिख दो, इतना काफी है यार, मत भी लिखो, चाहे टाइटल मत लिखो। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है, नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड शॉर्ट्स। तो जैसे आप अपलोड शॉर्ट्स पर क्लिक करोगे आपका शॉर्ट वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो मैंने अभी इस वीडियो को अनलिस्ट करके अपलोड किया है, डायरेक्ट पब्लिक नहीं किया, आप डायरेक्ट पब्लिक भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, अभी अपलोड हो रहा है वीडियो। तो हमारा वीडियो अपलोड हो चुका है। मैं यहाँ पे क्लिक करके एडिट पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे मैं अनलिस्ट पर क्लिक करके इसको डायरेक्ट पब्लिक पर क्लिक करके सेव करके पब्लिक कर देता हूं, तो हमारा वीडियो पब्लिक हो गया। वीडियो को पब्लिक करने से पहले जब अपलोड करोगे तो यहाँ पे ऐड डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सोर्स लिख देना है। तो जब आप सोर्स लिखोगे उसके बाद एक माइनस का निशान लगा देना। अब आपने जिसका भी वीडियो यूज किया, जिस भी चैनल से आपने वीडियो यूज किया, मान लो कि आप मेरा कोई वीडियो यूज कर रहे हो अपनी वीडियो में, तो मेरे चैनल का नाम लिख देना इस तरीके से, ठीक है। तो आप भी इस तरीके से उसका चैनल का नाम लिख देना जिसका आप वीडियो यूज कर रहे हो। तो इतना करने के बाद सेव कर दो, बस आपका वीडियो पब्लिक हो गया। देख रहे हो कितना आसान है यार सब कुछ। तो मैं आपको इस तरह के आइडियाज देता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक करो एंड साइड में आपको दो वीडियो नजर आ रहे होंगे, शॉर्ट्स वायरल करना सीख लो ऊपर वाली वीडियो पर क्लिक करके। तो मैं आपसे मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें।